तो Computer Network के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। देखो टॉपिक आपका Internet भी बचा है, I know, लेकिन जब भी हम Internet पढ़ते हैं तो पहले हमें थोड़ा कंप्यूटर के नेटवर्क के बारे में भी पता होना जरूरी होता है। तो आज का वही टॉपिक होगा आपका Computer Network. आज का टॉपिक हमारा क्या चलने वाला है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं Computer Network के बारे में। अब ये Computer Network क्या होता है, अगर आप में से कोई बताना चाहे तो बिल्कुल भाई मोस्ट welcome है आप लोगों का, आप बता सकते हो। Computer Network से आप क्या समझते हो भाई, Computer Network क्या होता है, इसका मतलब क्या होगा? राधे राधे जी, गुड मॉर्निंग, बिल्कुल शुभ दोपहर आप सभी को, आप सभी का दिन मंगलमय हो, शुभ हो, हंसते खेलते आपका दिन बीते। और यहाँ पर पहले मैं आपको एक छोटी सी नोटिफिकेशन दे सकती हूँ, छोटी नहीं उसे भारी भरकम बड़ी नोटिफिकेशन कह सकते हैं। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए ये है कि आज, आज मतलब 28 अगस्त को रात 10 बजे आपके लिए आ रही है एक जनवरी 2020 की फुल करंट अफेयर। तो अगर आपको थोड़ी सी भी दिक्कत परेशानी होती है कि जनवरी 2020 की मैम करंट अफेयर हमने की थी पर भूल चुके हैं, या फिर हमको पता नहीं क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट उसमें से पढ़नी है, तो यहाँ पर आज रात को 10 बजे विवेक सर लेकर आ रहे हैं आपके लिए एक जनवरी 2020 की फुल कॉन्सेप्चुअल सारे क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए करंट अफेयर आ रही है आज रात 10 बजे, ठीक है, Exampur के मेन चैनल पे। याद रखना ये जो आपकी क्लास होगी ये Exampur वाले चैनल पर होगी। इसी के साथ आपके लिए एक और नोटिफिकेशन, तो यहाँ पर 30 अगस्त को, 30 अगस्त को जैसा कि अभी थोड़े दिन पहले ही आपके लिए 1 से लेकर 15 अगस्त तक की करंट अफेयर की क्लास हुई थी जिसमें 20,000 बच्चे लाइव थे। तो यहाँ पर अब क्या करना है, तो आप लोगों को भारी संख्या में लाइव आना है ताकि आप सभी के सभी लोग जो बचे हुए करंट अफेयर हैं, मतलब कि 15 अगस्त से लेकर 30 अगस्त तक के सारे करंट अफेयर आपको 30 अगस्त सुबह 6:30 बजे करवाए जाएंगे और ये भी आपको विवेक सर ही करवाएंगे। क्लियर? तो आज रात 10 बजे आना ना भूलें और 30 अगस्त को सुबह 6:30 बजे भी आना ना भूलें। तो ये दोनों करंट अफेयर की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। चलो तो चलो बैक टू द टॉपिक, आते हैं अपने Computer Network के टॉपिक की तरफ। और यहाँ पे मैंने पूछा था कि आपको बताना है Computer Network से आप क्या समझते हैं। बिल्कुल भाई, अगर मैं आप लोगों को बताऊं यहाँ पे तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, हर एक चीज़ करवाई जाएगी आपके। जो अगर दिल्ली पुलिस की भी आप लोग बात करते हो तो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो करवाऊंगी और UPPCL के लिए भी मैं क्लास लेने वाली हूँ संडे में। और संडे में मैं भी आपको एक 8 बजे क्लास देने वाली हूँ जिसमें टॉप 30 क्वेश्चन हम करेंगे। तो इस संडे सुबह 8 बजे आप लोगों के लिए क्लास होने वाली है, वो मैं लूँगी और टॉप 30 क्वेश्चन की। वैसे मैंने बोला था कि 300 कमेंट आने चाहिए, वो अलग बात है कि आपने कमेंट नहीं किए। हाँ, क्यों नहीं करते भाई कमेंट? और जल्दी से क्लास को एक बार शेयर कर दो, Network is the joining of more computer in the special way, बिल्कुल सही। और यहाँ पर अगर आना लग गया है नेटवर्क, नेटवर्क देखो नेटवर्क का मतलब क्या होता है? नेटवर्क का मतलब होता है जब आप एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, मतलब आप जिन भी कंप्यूटर को अगर एक दूसरे से जोड़ते हो, अगर मैं एक फ़ोन को दूसरे फ़ोन से जोड़ती हूँ, चाहे किसी के भी थ्रू, चाहे किसी तार के थ्रू जोड़ूं, चाहे ब्लूटूथ के थ्रू जोड़ूं, चाहे Internet के थ्रू जोड़ूं, ठीक है, तो ये मेरा क्या कहलाता है? नेटवर्क कहलाता है। तो ये नोटिफिकेशन आपको याद रखनी है भाई ये क्लास के बारे में, ताकि आप इसको ना भूलें और ये क्लास आप ले सकें। तो आप लोगों के लिए ही क्लास होती है, आप लोगों का ही बनाया हुआ Exampur परिवार है, तो आप लोगों का पूरा कर्तव्य बनता है ताकि आप इसको शेयर करें। आगे चलते हैं। देखो Computer Network क्या होता है, तो दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा सिस्टम को आपस में, दो या दो से ज्यादा सिस्टम को, सिस्टम को आपस में जोड़ना, आपस, आपस में जोड़ना, आपस में जोड़ना किस लिए? तो इसलिए जोड़ना ताकि आपस में जोड़ना ताकि वो दोनों कंप्यूटर या दोनों सिस्टम डेटा का आदान प्रदान कर सकें, ताकि किसी भी डेटा का आदान प्रदान किया जा सके, ठीक है। किसी भी डेटा को आप साझा कर सको या किसी भी डेटा का आदान प्रदान कर सको, किया जा सके, उसी को क्या बोला जाता है? उसी को बोला जाता है नेटवर्क। क्लियर? नेटवर्क क्या होता है? अब देखो कहते हैं ना भाई कॉल मिलाते हैं, कॉल नहीं मिलती या फिर बीच बीच में नेटवर्क गायब हो जाते हैं, तो हम कहते हैं भाई नेटवर्क चले गए, आवाज़ नहीं आ रही, हेलो हेलो, बाद में बात करेंगे। तो नेटवर्क चले गए तो क्या हो गया, आपका जो डेटा आदान प्रदान हो रहा था, चाहे आप बात ही क्यों नहीं कर रहे थे, तो उसमें इफेक्ट पड़ा ना, उसमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई। तो नेटवर्क होता है जिस भी जरिए आप किसी भी दो सिस्टम के बीच में, किसी भी दो आ, कंप्यूटर के बीच में या फिर फ़ोन के बीच में, किसी भी दो कंपोनेंट के बीच में अगर आप एक ऐसी व्यवस्था लागू कर सकते हो जिससे डेटा का आदान प्रदान किया जा सके, तो वही आपका नेटवर्क कहलाता है। और Computer Network में हम बात करेंगे जब एक या दो कंप्यूटर को आपस में जोड़कर उनके द्वारा एक दूसरे में डेटा को आप एक्सचेंज कर पाओ, ठीक है। ओके, आगे देखते हैं। हाँ भाई गुड आफ्टरनून जी, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। बिल्कुल सही, गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया होता है, उस तक भी चलेंगे। अभी पहले जो चीज़ें करनी है हम उनको करते हुए चलते हैं ना, सारी चीज़ें पढ़ाऊंगी, फिक्र की कोई बात नहीं है, क्वेश्चन भी साथ के साथ ही हम करते चलेंगे। अब देखो यहाँ पे अगर बात की जाती है, यहाँ पे अगर बात की जाती है नेटवर्क की, तो नेटवर्क आप कैसे बनाते हो? मतलब अगर मैं यहाँ पर आपको एक पॉइंट पूछूं कि नेटवर्क के अंदर आपको चार चीज़ों की जरूरत पड़ती है। अगर हमें कोई भी नेटवर्क स्थापित करना है तो हमको मेनली चार चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। और वो फोर मेन थिंग्स कौन कौन सी होंगी? तो सबसे पहले तो होता है कि हमको एक सेंडर चाहिए, सेंडर का मतलब होता है प्रेषक। सेंडर का मतलब क्या होता है? तो सेंडर का मतलब होता है प्रेषक। भाई जब नेटवर्क आप स्थापित कर रहे हो तो एक तो कोई भेजने वाला भी तो होना चाहिए सूचना, तो जो भेजने वाला होता है वो होता है सेंडर। उसके बाद हमको क्या चाहिए? तो उसके बाद हमको एक मीडियम चाहिए। हमको क्या चाहिए? तो एक माध्यम चाहिए। भाई कोई माध्यम होगा तभी तो आप एक डाटा को एक जगह से दूसरी जगह भेज पाओगे। भाई अगर मैं आपके फोन का Internet बंद कर दूं तो क्या आप व्हाट्सएप से मैसेज एक जगह से दूसरी जगह भेज दोगे? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर Internet एक माध्यम है, तो ऐसे ही आपको एक मीडियम भी चाहिए। तीसरी चीज अगर मैं यहाँ पर लिखवाऊं तो थर्ड आप लिख सकते हो, थर्ड हो जाता है आपका रिसीवर। थर्ड क्या होता है? तो थर्ड हो जाता है आपका रिसीवर। और रिसीवर कौन होगा? तो रिसीवर होता है प्राप्तकर्ता। रिसीवर कौन होता है? तो रिसीवर होता है प्राप्तकर्ता, जो उस मैसेज को प्राप्त करने वाला व्यक्ति होगा उसको रिसीवर बोला जाता है। फिर फोर्थ यहाँ पर आ जाती है कौन सी चीज? तो कोई भी अगर हम काम करते हैं तो बिना किसी कानून के, बिना किसी रूल्स एंड रेगुलेशन के वो काम करना असंभव बन जाता है, क्योंकि Internet पे हम एक कायदे के अंदर एक सॉरी Internet पे हम एक दायरे के अंदर रहकर ही अपने काम को अंजाम दे सकते हैं। तो वो थर्ड या सॉरी वो फोर्थ एंड लास्ट पॉइंट बन जाता है आपका प्रोटोकॉल। तो फोर्थ पॉइंट कौन सा बन जाता है? तो ये बन जाता है प्रोटोकॉल। क्लियर? क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे अब आप देखोगे सेंडर, दूसरा कौन हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा मीडियम, तीसरा हो जाएगा आपका रिसीवर और चौथा हो जाएगा कौन? तो चौथा हो जाता है प्रोटोकॉल। इसी के ऊपर पूरी नेटवर्किंग काम करती रहती है। क्लियर? हाँ, टीसीपी भी आई, टीसीपी आईपी भी आएगा, रुक जाओ। आ, कितने दिन का सिलेबस रह रहा है ये रोज पूछते हो आप लोग, भूल जाते हो कितने दिन का सिलेबस रह रहा है। हाँ, या जल्दी आपको क्लास कंप्लीट करनी है। देखो सिलेबस की अगर मैं बात करती हूँ तो आपका सिलेबस भाई 14 से 15 सितंबर में खत्म हो जाएगा। आपका सिलेबस 14 से 15 सितंबर में खत्म हो जाएगा। इस ये मैंने मैक्सिमम डेट दी है, अगर हो सकता है तो इससे पहले भी कंप्लीट हो जाएगा। ये मैक्सिमम डेट है, यहाँ तक तो खत्म होगा ही होगा। क्लियर है? आगे चले, चलिए अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पे देखो ये चीज समझ में आ गई आपको भाई ये कौन कौन सी चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं अगर हम किसी भी नेटवर्क को स्थापित करना चाहते हैं तो। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, तो बिल्कुल यहाँ पे हम प्रोटोकॉल की भी मदद लेते हैं। जब मैंने प्रोटोकॉल लिखा है तो जाहिर सी बात है नेटवर्किंग में प्रोटोकॉल की भी मदद ली जाती है, प्रोटोकॉल का भी इस्तेमाल होता है जो कि बहुत ही ज्यादा अनिवार्य है। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि भाई प्रोटोकॉल होता क्या है, व्हाट इज प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल क्या है? तो प्रोटोकॉल होता है set of rules and regulations, नियम और कानून के लिए लिखी गई जो एक सेट है, मतलब आप बोल सकते हो जिसके अंदर सारे नियम और कानून दे रखे हैं कि इस दायरे में रहकर आप एक दूसरे एक दूसरे को फाइल भेज सकते हो, इस दायरे में रहकर आप ईमेल भेज सकते हो, इस दायरे में रहकर एक दूसरे को आप मतलब जो भी Internet पे पड़ी हुई वेबसाइट्स या Internet पे पड़ी हुई जो भी पेज हैं उनको देखा जा सकता है। तो वो जो एक set of rules and regulations होता है, यहाँ पे आप लिख सकते हो set of rules and regulations. तो set of rules and regulations को ही क्या बोला जाता है, इसी को बोला जाता है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल बोला जाता है set of rules and regulations को। क्लियर? अब यहाँ पर ध्यान देना, कुछ मैं यहाँ पर प्रोटोकॉल लिखूंगी उसके बारे में आपको बताना है, कुछ को आपको पहले से पता होगा, कुछ हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले हम लिखते हैं टीसीपी आईपी, जिसको बोला जाता है कि भैया Internet अगर चल रहा है तो वो इसी प्रोटोकॉल की मदद से। उसके बाद नेक्स्ट आप लिखोगे एचटीटीपी, फुल फॉर्म भी बताते जाना है साथ के साथ। फिर आएगी आपकी एसएमटीपी, उसके बाद आप लिखोगे यहाँ पे एफटीपी। ठीक है, चलो इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार प्रोटोकॉल लिखी है और इन चारों के बारे में आपको एक एक करके फुल फॉर्म बताना है और साथ में डिस्क्रिप्शन के साथ तो मैं यहाँ पर हूँ ही बताऊंगी आप लोगों को। चलिए बताइए क्या होगा। हाँ, कंप्यूटर की ही क्लास चल रही है। अच्छा भाई, कंप्यूटर की क्लास चल रही है, पूछ रहे हो कंप्यूटर की क्लास में आके पूछ रहे हो कि कंप्यूटर की क्लास चल रही है, वाह भाई वाह। हाँ चलो बताओ जल्दी से, पहले एक एक की फुल फॉर्म बतानी शुरू करो कि टीसीपी आईपी की फुल फॉर्म क्या होती है, उसके बाद एसएमटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है, एचटीटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है और एफटीपी की फुल फॉर्म क्या होगी। पीडीएफ नहीं मिलता है मैम आप ऐप में, ऐप में देखो कल पीडीएफ नहीं डलवाई थी, कल मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी इस वजह से मैं पीडीएफ नहीं अपलोड करवा पाई थी, लेकिन आज मैं करवा दूंगी। ठीक है, थोड़ा सा हो रहा है दो तीन दिन से ऊपर नीचे, बट कोई बात नहीं, मैं आज करवा दूंगी, फिक्र मत करो। और included centre of OBC but notified, क्या आ रहा है, एक मिनट ऊपर चला गया आपका मैसेज, एक बार दोबारा कर देना। ठीक है, देखो यहाँ पे हम बात करते हैं टीसीपी की, तो क्या फुल फॉर्म आनी शुरू हो गई है। ओके सनी कुमार जी यहाँ पे आपने आंसर करना शुरू कर दिया है, धीरज लांबा जी बिल्कुल सही, मनोज चौहान जी और यहाँ पे Umesh ji. Foot note and note अभी बताती हूँ। ठीक है, देखो सबसे पहले मैं टीसीपी की बात करूंगी तो इसकी फुल फॉर्म होती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। और आईपी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, तो आईपी की फुल फॉर्म होगी Internet प्रोटोकॉल। आईपी की फुल फॉर्म होती है Internet प्रोटोकॉल। अभी मैं सिर्फ फुल फॉर्म लिखवा रही हूँ, एक करके इसके बारे में भी जानेंगे। एचटीटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है, तो एचटीटीपी की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होगी, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और ये फुल फॉर्म होती है किसकी, ये फुल फॉर्म होती है एचटीटीपी की। एसएमटीपी की फुल फॉर्म होती है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होगी, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये होती है फुल फॉर्म अगर हम बात करते हैं यहाँ पे एसएमटीपी की। नेक्स्ट देखोगे आप तो एफटीपी, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो ये होती है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होगी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब एक चीज यहां पर ध्यान रखना, अगर आप इनके नाम से याद करोगे तो आपको फटाफट याद हो जाएगा और समझने में भी आना शुरू हो जाएगा। फुल फॉर्म आपको आती होगी और नहीं भी आती है तो आप यहाँ पर आप याद कर सकते हो। टीसीपी की फुल फॉर्म है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल।
ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है? अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं कि भाई ट्रांसमिशन है ना, यहाँ पे अगर पूछा जाए कि ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है, तो ट्रांसमिट द डाटा, आपने शब्द सुना होगा। ट्रांसमिट मतलब अगर आप एक जगह से दूसरे जगह डाटा भेजते हो, ठीक है, तो ट्रांसमिट द डाटा. यहाँ पे ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल का मतलब होता है आपके पूरे डाटा को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देना ताकि वो काम आपका बहुत ईजी तरीके से हो सके। हाँ, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होगी, बिल्कुल सही। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, एक एक करके इसके बारे में पढ़ना शुरू कर देंगे क्योंकि हर एक चीज यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, मिस मत करना क्योंकि एकदम बेसिक से मैं यहाँ पे पढ़ा रही हूँ। पूरा लेक्चर लेना तभी आप उन क्वेश्चंस को कर पाओगे जो क्वेश्चन मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं, ग्रीन दिख जाएगा सर, दिख रहा है ग्रीन कलर? ठीक है, चलो तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले टीसीपी आईपी के बारे में, तो ये ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होती है और ये दोनों अलग अलग प्रोटोकॉल है। टीसीपी अलग है, आईपी अलग है, लेकिन जब भी आप Internet पे काम करते हो तो दोनों को जोड़कर ही काम में लाया जा सकता है, अलग अलग इससे काम नहीं करवाया जा सकता। टीसीपी आईपी का काम क्या होता है, का काम क्या होता है, तो यहां पर आप देखोगे जो टीसीपी होता है, टीसीपी का काम होता है पैकेट स्विचिंग का। टीसीपी का काम क्या होता है, तो टीसीपी का काम होता है पैकेट स्विचिंग का। अब ये पैकेट स्विचिंग क्या होती है इसके बारे में देखते हैं क्या होता है। तो इसका काम होता है पैकेट स्विचिंग। क्या होगा? Packet switching. अब देखो जब आप अपने फोन में से, ये हमारे पास फोन है कोई एबीसी कंपनी का, जब हम इस फोन में से क्या करते हैं, तो जब हम इस फोन में से कोई भी डाटा Internet से काम करते हैं, भाई Internet से काम करते हो तभी आप नेटवर्क से जुड़े हुए हो। तो जब भी आप Internet पे कोई भी डाटा डालते हो या कोई भी डाटा सर्च करते हो, कुछ भी काम अगर आप Internet से रिलेटेड कर रहे हो तो वो टीसीपी से होकर गुजरता है। इसका काम होता है बहुत बड़े डेटा को छोटे-छोटे पैकेट में तोड़ देना। इसका काम क्या होता है, तो इसका काम होता है बड़े डेटा को, बड़े डेटा को क्या करता है ये, तो छोटे-छोटे पैकेट में तोड़ देता है, छोटे-छोटे पैकेट में डिवाइड कर देता है, तोड़ देता है। अब वही चीज है, 500 एमबी का डाटा काम करना उस पर वो ज़्यादा आसान है या 20-20 एमबी के डाटा पर काम करना ज़्यादा आसान है, तो 20 एमबी के डाटा पे ज़्यादा काम करना आसान बन जाता है। तो इसलिए तोड़कर पैकेट में डिवाइड करने का काम होता है टीसीपी का। अब चलो पैकेट में इसने तोड़ दिया, फिर आईपीजी क्या काम करते हैं, तो ये जो आईपी है Internet प्रोटोकॉल, इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है आईपी एड्रेस को ढूंढना। इसका काम होता है आईपी एड्रेस को सर्च करना। अब यहां पर देखो आप कैसे समझोगे, ये आपका फ़ोन है, ठीक है, और आपका कोई दोस्त है, ये उसका फ़ोन है। यहाँ पे लिख लो ये एबीसी कंपनी का फ़ोन है, ये एक्सवाईजेड कंपनी का फ़ोन है, क्योंकि यहाँ पे मैंने किसी फ़ोन कंपनी का नाम लिख दिया तो गृह युद्ध यहीं पे शुरू हो जाएगा। हाँ चलो, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ये आप हो, ये आपका फ़ोन है, ये आपके दोस्त का फ़ोन है। आप अपने फ्रेंड को मैसेज भेजते हो कि भाई एग्जाम आ रहा है, चलो ग्रुप स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर क्या कर रहे हो आप, अपने दोस्त को यहाँ पर मैसेज डिलीवर कर रहे हो। तो मैसेज आपका चाहे कितने भी एमबी का हो या केबी का हो, किलोबाइट का हो, ठीक है। तो क्या होगा, सबसे पहले टीसीपी काम क्या करेगा, उसको छोटे छोटे पैकेट में डिवाइड कर देगा। उसके बाद ये जो रास्ता ढूंढ रहा है, पाथ ढूंढता है कि भाई कौन सा रास्ता है उसके दोस्त के कंप्यूटर तक घुसने का, उसके दोस्त के फोन तक घुसने का, तो वो होता है आईपी एड्रेस। क्योंकि हर एक डिवाइस का अपना खुद का आईपी एड्रेस होता है, Internet प्रोटोकॉल एड्रेस। कोई भी डिवाइस किसी भी उपकरण से अगर आप Internet चलाते हो, चाहे आप मोबाइल फ़ोन से चला रहे हो, चाहे टैब से चला रहे हो, चाहे कंप्यूटर से चला रहे हो, किसी भी डिवाइस से, किसी भी उपकरण से अगर आप Internet को चला रहे हो तो एक आईपी एड्रेस अपने आप जनरेट हो जाता है। जैसे हम घर में रहते हैं तो घर का पता होता है, ऐसे ही आप Internet चलाते हो तो किस डिवाइस से चला रहे हो उसके एड्रेस को आईपी एड्रेस बोलते हैं। तो ये जो आईपी प्रोटोकॉल है ये ढूंढती है कि भाई कहाँ है उसके दोस्त का आईपी एड्रेस, और आईपी एड्रेस को ढूंढने का काम होता है Internet प्रोटोकॉल का, और जब दोनों मिल जाते हैं तो आपके दोस्त तक मैसेज पहुंच जाता है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट होता है टीसीपी आईपी का। आगे चलते हैं, इसके बाद आता है, ठीक है, आगे चलते हैं भाई, आगे देखो। अच्छा शालिनी जी बिल्कुल भाई ज्वाइनिंग लेकर आओ, मैं दे दूंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, आप ज्वाइनिंग लेकर आओ बिल्कुल। चलो आगे देखते हैं। तो ये चीज क्लियर हो गई आपकी टीसीपी आईपी के बारे में। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, बट बी श्योर कि आपको ये चीजें लिखनी भी हैं। आगे चलते हैं, अब आता है आपका एचटीटीपी। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट प्रोटोकॉल आती है एचटीटीपी। और एचटीटीपी का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसकी फुल फॉर्म मैंने पहले भी लिखवाई थी, क्या होगी इसकी फुल फॉर्म होगी हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म होती है। अब ये काम क्या करता है, तो इसका काम होता है, ये तो हम सबको पता है कि भाई जो वेब पेज होता है, हम सबको पता है कि Internet पे हम लोग जो भी चीज़ें देखते हैं उनको वेब पेज बोला जाता है। चाहे आप कोई पिक्चर देखते हो, चाहे वीडियो देखते हो, तो जिस पेज पे वो चीज़ें डली होती हैं उनको वेब पेज बोला जाता है। और इस वेब पेज को, वेब पेज का मतलब है Internet पे, Internet पे अपलोड पेज। जो भी पेज आपका Internet पे अपलोड है उसको क्या बोला जाता है, तो उसको वेब पेज बोला जाता है। और वेब पेज को डिजाइन किया जाता है एच लैंग्वेज से। HTML एक लैंग्वेज है जो कि वेब पेज को डिजाइन करने के लिए बनाई गई है और HTML की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या होती है? Hyper text markup language. और HTML के बारे में अगर पूछ सकता है कि ये कैसे काम करती है, तो ये टैग का काम, टैग का यूज करती है, बस इससे ज़्यादा डीपली नहीं जाना। वैसे कोडिंग इसकी बहुत होती है, बट आप नॉर्मली याद रखो ये टैग का काम करती है। तो जो भी जितने भी वेब पेज हैं, चाहे वो मैसेज से रिलेटेड हो, चाहे वो टेक्स्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो छुटकी पुटकी पिक्चर्स हो, कोई भी चीज़ हो, तो जो भी Internet पे वेब पेज डला है उस वेब पेज को यूज़र के सामने लेकर आना कि भाई हाँ हमारे पास इस नाम का वेब पेज है, अपने यूज़र को उपलब्ध करवाने का काम होता है HTTP का। तो ये प्रोटोकॉल क्या करती है, इस प्रोटोकॉल का काम होता है वेब पर, इस प्रोटोकॉल का काम क्या होता है, इसका काम होता है वेब पर सारी इंफॉर्मेशन को, वेब पर सारी सूचना को या सूचनाओं को, सूचनाओं को उपलब्ध करवाना। ठीक है, क्या हो जाएगा, वेब पर सारी सूचनाओं को उपलब्ध करवाना, ये क्या होती है, ये काम होता है आपका HTTP का। तो HTML से बनी जितने भी वेब पेज हैं उन सबको यूजर के सामने रख देती है। ये पूरा काम आपका हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का हो जाता है, सारे टेक्स्ट को ट्रांसफर करना। दिख नहीं रहा है मैम, ओके आगे देखिए, ज्यादा फास्ट पढ़ा रही हूँ भाई, फास्ट पढ़ा रही हूँ मैम। चलो देखो आगे भाई, यहाँ पे कंटिन्यू करो, आगे देखो और जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर दो, ठीक है। 2000 तक तो आज पहुंच जाने चाहिए। उसी के बाद होगी क्या, उसी के बाद होगी आपकी संडे की मास्टर क्लास। और जो संडे की मास्टर क्लास आपकी होगी, यकीन रखना उस मास्टर क्लास में मतलब आप कह सकते हो धुआं धुआं कर देंगे हम लोग, है ना, अगरबत्ती लेकर आएंगे, धुआं धुआं कर देंगे। ये चीज क्लियर हो गई आपकी HTTP के बारे में। इसका काम होता है वेब पर सारी सूचनाओं को उपलब्ध करवाना। आगे चलते हैं, इसके बाद आप देखोगे तो नेक्स्ट आपकी प्रोटोकॉल आती है FTP प्रोटोकॉल. नेक्स्ट प्रोटोकॉल होती है FTP प्रोटोकॉल. और FTP की फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं हम फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जिनको थोड़ी दिक्कत आ रही है कि मैम नोट्स नहीं बना पा रहे हैं, तो फिक्र मत करो, टॉपिक कंप्लीट करने के बाद मैं टाइम दूंगी और थोड़ा स्लो पढ़ाती हूँ, इतना ज़्यादा तेज भी नहीं पढ़ाऊंगी कि आपको समझ में ना आए। चलो अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तीसरी प्रोटोकॉल के बारे में, तो वो होती है file transfer protocol. File transfer protocol क्या होती है, तो किसी भी तरीके की, यहाँ पे आप लिख सकते हो किसी भी, किसी भी तरीके की, किसी भी तरीके की फाइल को ट्रांसफर करने के लिए, किसी भी तरीके की फाइल को स्थानांतरित, ट्रांसफर को हिंदी में क्या बोलते हैं, स्थानांतरित। तो किसी भी तरीके की फाइल को ट्रांसफर करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हमें इस्तेमाल करना होता है या खुद ब खुद इस्तेमाल हो जाता है FTP protocol, file transfer protocol. अब फाइल क्या होती है, कौन सी फाइल की बात की जा रही है यहाँ पे, तो हर वो चीज़ फाइल है जो कि आपके फ़ोन के अंदर या फिर कंप्यूटर में है। आपने अगर कोई फ़ोटो क्लिक करी तो वो एक फाइल बन जाती है। आपने अगर कोई म्यूजिक, कोई गाना रिकॉर्ड करा है तो वो एक फाइल बन जाती है। आपने कोई वीडियो शूट करी वो एक फाइल बन जाती है। तो कोई भी डाटा, जो भी डाटा आप, चाहे वो टेक्स्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो डाटा आपका कोई पिक्चर से रिलेटेड हो, चाहे वो डाटा आपका कोई वीडियो से रिलेटेड हो, चाहे वो डाटा किसी भी चीज़ से रिलेटेड है, ऑडियो से रिलेटेड हो, तो ये सारी आपकी फाइल कहलाती हैं। और इन सब फाइल की अगर हम बात करते हैं, चाहे आप फाइल को अपलोड करो, अपलोड करने का मतलब क्या होता है, आपके प्यारे से फ़ोन से Internet पे फाइल को डालना, है ना। तो चाहे आप कोई भी फाइल अपलोड करो या फिर चाहे आप किसी भी फाइल को डाउनलोड करते हो, तो ये सारी चीज़, डाउनलोड का मतलब Internet से कोई भी फाइल आपके प्यारे से छुटकू से फ़ोन के अंदर डालना, तो ये दोनों काम आपका फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के अंदर ही किया जाता है। क्लियर? हाँ, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल के अंदर किया जाता है। आगे चलते हैं यहाँ पे। अब देखो नेक्स्ट इसके अंदर आता है आपका एफटीपी हो चुका है। नेक्स्ट इसके अंदर देखते हैं हम, तो नेक्स्ट आता है एसएमटीपी। तो ये चीज हो गई, लिख लिया आपने। फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल काम क्या करता है, तो ये फाइल को ट्रांसफर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। चाहे आपकी टेक्स्ट की फाइल हो, वीडियो, पिक्चर, ऑडियो की फाइल हो, अगर आप उसको डाउनलोड या अपलोड करते हो Internet पे, तो वहां पे भी आपका काम किसका होता है, तो वहां पे भी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल की ही मदद की ली जाती है। अब ये हम तो लेते नहीं है भाई, हम लोग चाहे अपनी फोटो पोस्ट करते हैं कहीं पे भी, अगर पोस्ट करना चाहते हो आप फेसबुक पे करते हो, इंस्टाग्राम पे करते हो, तो वहाँ पे खुद ब खुद Internet फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल पे ही काम करता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखोगे तो नेक्स्ट आता है इस पे एसएमटीपी, चौथी प्रोटोकॉल आती है और चौथी प्रोटोकॉल को हम बोलते हैं एसएमटीपी। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol का काम क्या होगा, तो जो शब्द इसमें दे रखा है वही काम इसका होता है। सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, आप अगर किसी को ईमेल भेज रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक मेल अगर भेजा जा रहा है, मैं फ्री कोर्स में पीडीएफ नहीं मिलेगी। बिल्कुल चेतन प्रकाश जी, अगर मैं आपको बताऊं तो जो आपको यूट्यूब पे क्लासेस मिल रही हैं, तो जो थ्योरेटिकली चीज़ें हैं, जैसे मैं थ्योरेटिकली चीज़ें पढ़ा रही हूँ तो लिख के पढ़ा रही हूँ, आपको भी ये लिखना पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर मैं क्वेश्चंस की बात करती हूँ तो जो क्वेश्चंस मैं आप लोगों को दूंगी उनकी पीडीएफ आप लोगों को मैंने आगे भी प्रोवाइड करवा रखी है, पीछे भी प्रोवाइड करवा रखी है और आगे भी करवाती रहूँगी, ठीक है। लेकिन थ्योरी आप लोगों को लिखनी पड़ेगी। चलो यहाँ पे नहीं, एस एन नहीं होगा, एस एम होगा। सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म होती है। इसका काम क्या होता है, तो इसका काम होता है ईमेल को ट्रांसफर करना। इसका काम क्या होता है? तो इसका काम होता है ईमेल को ट्रांसफर करने के लिए, ईमेल को ट्रांसफर करने के लिए हम सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल की मदद लेते हैं। किसकी लेते हैं? तो हम सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल की मदद लेते हैं। अब ये काम कैसे करता है पहले उस पर बात कर लेते हैं, ठीक है। ओके, बिल्कुल भाई थोड़ा स्लो ही चलूंगी। अब देखो यहाँ पे अगर बात करते हैं हम तो सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल की अगर आप बात करोगे तो ये काम कैसे करता है पहले हम इस पे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो काम कैसे करेगा, तो ये हमारे पास फोन है। आप क्या करते हो, आप किसी भी व्यक्ति को ईमेल भेजना चाहते हो, ईमेल भेजने के लिए पहले वो मेल आपका सर्वर के पास जाता है। सर्वर चेक करता है कि अच्छा ये मेल इस आईपी एड्रेस के पास जाना है। उसके बाद वो मेल कहाँ जाएगा, तो जो भी आपका रिसीवर होगा, जिसको भी आप ईमेल भेजना चाहते हो, जो रिसीवर है, उसके बाद उसके पास वो ईमेल चला जाता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो क्लाइंट से सर्वर तक भी, क्लाइंट से सर्वर तक भी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल ही काम करता है और सर्वर से रिसीवर तक भी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल ही काम करता है। वरना आप ही सोचो क्या आसान है भाई, आपने क्या करा, सिर्फ आप ईमेल आईडी एड्रेस डाल देते हो, ईमेल आईडी डाल देते हो उस व्यक्ति की और सेंड कर देते हो, ईमेल पहुंच जाता है। पर इसके बारे में कौन बता रहा है कि किस आईपी एड्रेस में किस ईमेल आईडी के पास उसको पहुंचना है, तो ये पूरी जानकारी देने वाला सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। क्लियर? चलो अब हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे, अब हम पढ़ेंगे भाई classification of computer network. Computer network के वर्गीकरण के बारे में अब हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलो कोई बात नहीं, थोड़ा धीरे करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आईपी एड्रेस क्या होता है, तो आईपी एड्रेस होता है आपकी जो भी डिवाइस है, जिस भी उपकरण से आप Internet से जुड़ जाते हो, तो हर वो उपकरण जो भी Internet चला रहा है उसका अपना एक आईपी एड्रेस होता है। जैसे हम लोग कोई प्लॉट खरीद लेते हैं तो उसका एक एड्रेस होता है ना कि भाई मकान नंबर ये है, गली नंबर ये है और जगह का नाम ये है। ऐसे जब आप Internet चलाते हो तो आपके पास एक एड्रेस मिल जाता है कि ये इसका आईपी एड्रेस है, Internet प्रोटोकॉल एड्रेस है। इसके बाद हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन, और ये I know आप सबको आता है, एक बार दोबारा से रिवीजन कर लेंगे फटाफट से। Classification, classification of computer network. अगर यहाँ पे आपसे पूछा जाए कि Computer Network का वर्गीकरण करें तो आप Computer Network का वर्गीकरण कैसे करेंगे? क्लासिफिकेशन ऑफ Computer Network, अगर यहाँ पे पूछा जाए Computer Network का वर्गीकरण, Computer Network का वर्गीकरण, ठीक है, तो पहले आप जल्दी से बताइए जो आपको लगता है वर्गीकरण, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पर आपको एक एक करके एक्सप्लेन करना शुरू करती हूँ। तो यहाँ आपने कई बार इसको टाइप ऑफ नेटवर्क के द्वारा भी पढ़ा होगा।
लैन क्या होता है मैम? लैन वैन अभी पढ़ाऊंगी मैं, रुक जाओ, वही चीज तो चल रही है। बिल्कुल सही, यहाँ पे आना स्टार्ट भी कर दिया है आप लोगों ने, आंसर यहाँ पे आना शुरू हो चुका है और आंसर यहाँ पे आ रहा है लैन वैन मैन, लखनऊ के नवाब जी, बिल्कुल सही आंसर है। मैम लेट हो गए, कोई बात नहीं विपिन जी, अगर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप क्लास को ऑफलाइन ले लो। मैं ये नहीं बोलूँगी भाई, होता है कई बार आपको एक बजे बहुत अर्जेंट काम पड़ जाता है तो काम करिए, लेकिन उस क्लास को उसी दिन ख़त्म कर लो, है ना। चलो तो यहाँ पे आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। मैम बुक मिल सकती है क्या? हाँ देखो, हिस्ट्री की बुक हमारे यहाँ से अभी लॉन्च हुई है, हिस्ट्री की बुक Exampur ने निकाल रखी है और अगर आप हिस्ट्री की बुक परचेज करना चाहते हो तो हमारे Exampur के ऑफिशियल ऐप पर जाकर आप उसे परचेज कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल के अंदर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो बिल्कुल सही आप लोग बता रहे हो कितने तरीके का होता है, तो ये तीन तरीके का मेनली होता है। पहला होता है लैन, दूसरा होता है मैन और तीसरा होता है वैन। अब ये क्या होता है इसके बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखो अगर हम बात करते हैं लैन की, मैन की और वैन की, तो ये तीनों के तीनों नेटवर्क के ही प्रकार हैं। अब यहाँ पे अगर फुल फॉर्म की बात की जाती है, बिल्कुल सौरभी जी यहाँ पे पैन भी होता है, पर पैन को एक्चुअल में इंक्लूड नहीं किया जाता है, वो अलग से लिखा जाता है। पैन के बारे में भी बताऊंगी, बट पैन के बारे में अभी थोड़ी देर बाद। पहले जो एक मेन जिसको मुख्य बोला जाता है, तो मुख्य प्रोटोकॉल के बारे में पहले हम बात करते हैं। लैन की फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क। लैन की फुल फॉर्म क्या होती है? तो लैन की फुल फॉर्म होती है लोकल एरिया नेटवर्क। अब ये जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है ये क्या होता है इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डिस्कस करते हैं। पहले हम सबकी फुल फॉर्म देखेंगे। सेकंड होता है मैन। मैन की फुल फॉर्म होती है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। क्या होती है? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक है, ये फुल फॉर्म होती है। अगर हम बात करते हैं मैन की, क्या बोलेंगे तो इसको बोलते हैं metropolitan area network, metropolitan area network. फिर आता है वैन, और वैन की फुल फॉर्म होती है वाइड एरिया नेटवर्क। वैन की फुल फॉर्म क्या होती है? तो वैन की फुल फॉर्म होती है वाइड एरिया नेटवर्क। क्लियर, कौन सी हो जाएगी? Wide area network. अब एक एक करके इस पे हम बात करना शुरू करते हैं। जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है, अब देखो नेटवर्क का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ, दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटरों का आपस में कनेक्ट होना या उनका आपस में संचार कर पाना ही नेटवर्क कहलाता है, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, अब बिल्कुल सही, wide area network, metropolitan area network, आप लोग भी साथ में आंसर कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल नहीं उमेश सरोज जी आपके कमेंट दिख रहे हैं, बिल्कुल भी बिंद्रेश, लीजा, ओके, एस के झार जी सबके कमेंट दिख रहे हैं, गोलू किंग जी। तो यहाँ पे देखो अब हम बात करते हैं कि करके तो लैन में क्या होता है, लैन के अंदर लोकल एरिया नेटवर्क होता है। अगर आप बात करते हो किसी एक इंस्टीट्यूट की, अगर मैं बोलूं किसी एक कॉलेज में कौन सा नेटवर्क स्थापित होगा, तो आप बोलोगे लोकल एरिया नेटवर्क। भाई एक कॉलेज है उसके अंदर बहुत सारे कंप्यूटर होते हैं, आपने देखा होगा कॉलेज के अंदर कंप्यूटर लैब होती है, तो उसमें क्या होता है वो एक ही जगह उसका कनेक्शन होता है, मतलब ये नहीं कि उसमें आप इस्तेमाल कर रहे हो कोई बहुत बड़ा कनेक्शन। तो अगर हम बात करते हैं नेटवर्किंग की, तो चाहे आप एक कॉलेज की बात करो, चाहे एक कैंपस की बात की जाए, चाहे बात की जाए किसी भी एक हॉस्पिटल की, चाहे एक रेस्टोरेंट की बात करो, तो यहाँ पे हम लोकल एरिया नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं। लोकल का ही मतलब होता है एक छोटी सी जगह जिसमें कोई भी आप नेटवर्क को स्थापित करते हो। उसके बाद हम बात करते हैं मैन की। तो मैन का काम क्या होता है, एक शहर से दूसरे शहर को जोड़ना। मेट्रो, मेट्रो मतलब होती है सिटी, है ना, बोलते हैं ना मेट्रो ट्रेन चल रही है, भाई मेट्रो सिटी, सिटी में ट्रेन चल रही है। तो एक सिटी से दूसरी सिटी को कनेक्ट करना, सिटी टू सिटी या शहर से शहर को अगर आप जोड़ना चाहते हो तो वहां पे मेट्रोपॉलिटन एरिया का नेटवर्क की, मतलब स्थापित किया जाता है। ऐसा नेटवर्क जो कि एक शहर से दूसरे शहर को जोड़ता है। उसके बाद आता है वैन, जिसको आप बोलते हो वाइड एरिया नेटवर्क, और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है Internet. इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या होता है, तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है Internet. Internet एक वाइड एरिया नेटवर्क है, एक ऐसा नेटवर्क जो कि दीन दुनिया में फैली हर खबर को आप तक पहुंचा सके, वो कहलाता है वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है भाई, सबके कमेंट दिख रहे हैं। अगर आप अपना नाम बुलवाने के लिए ऐसा कर रहे हो तो कृपया करके ना करें। हाँ, पढ़ाई कर लो, नाम मैं बोलूँगी, रुक जाओ, आपके लिए सरप्राइज टेस्ट लेने वाली हूँ मैं कुछ दिन के अंदर, उस दिन मैं नाम ही बोलूँगी, ठीक है, तब देखते हैं हम कि कितने बच्चे अपना नाम बुलवा पाते हैं। चलो आगे देखो, तो ये याद रखना है तीनों चीजें आपको कि लैन, मैन, वैन ये कैसे काम करती है। तो ये तीनों ही एक नेटवर्क के प्रकार हैं। अगर किसी एक इंस्टीट्यूट या किसी एक इंडिविजुअल प्लेस की बात करूं तो लोकल एरिया नेटवर्क होता है, और लोकल एरिया नेटवर्क में ईथरनेट लगा होता है। चलो मैं उसको आगे बता देती हूँ, वो चीज़ मैं आगे बता देती हूँ। ये क्लियर हो गई आपको, क्या होता है लैन, क्या होता है मैन और क्या होता है वैन, कौन सा नेटवर्क किस जगह लगाया जाता है और किस जगह के लिए सुटेबल होता है। आगे चलते हैं। अब आगे आप यहाँ पर नेक्स्ट देखोगे तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर चार चीजें लिखने वाली हूँ, और जिन चार में बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन होता है, तो वो कंफ्यूजन भी आपका आज क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर अगर बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आप लिखना ईथरनेट, सबसे पहले आप लोग लिखना ईथरनेट, और जैसे मैं बना रही हूँ ऐसे ही आपको बनाना है। सबसे पहले आप लोग लिखना ईथरनेट, उसके बाद आप लोग यहाँ पर लिखना इंट्रानेट। क्या आ जाएगा? तो यहाँ पे आप लोग लिखना इंट्रानेट, इंट्रानेट, Internet नहीं है ये, इंट्रानेट है, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है थर्ड नंबर पे एक्स्ट्रानेट। क्या आ जाएगा? तो यहाँ पे आप लोगों को लिखना है एक्स्ट्रानेट। क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं एक्स्ट्रानेट। और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लिखना है लास्ट में Internet, ठीक है, Internet लास्ट में आपको लिखना है Internet. अब एक एक करके हम इसके बारे में पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि कई बार अगर हमारे एग्जाम में इंट्रानेट लिखा हुआ आ जाता है तो हम सोचते हैं कि भाई गलती से प्रिंट हो गया होगा, तो गलती से प्रिंट नहीं होता है ना। तो जो एग्जाम बनाते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, तो वो कुछ ना कुछ सोच के ही आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे क्वेश्चंस दे देते हैं। अब देखो एक्स्ट्रानेट में, ईथरनेट में, इंट्रानेट में और Internet में क्या अंतर होता है, इसके बारे में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, भाई देखो अगर मुझसे बात करनी है, कोई पर्सनल नंबर यहाँ पे आप लोगों को नहीं मिलेगा। मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप बात करना चाहते हो किसी भी टीचर से तो हमारे जो कॉलिंग नंबर है हम लोगों का, वहाँ पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कोई किसी चीज़ में टॉपिक में कंफ्यूजन हो, तो आप हमें वहाँ पे कॉल कीजिए कॉलिंग टीम के पास, आप बोलिए जिन भी टीचर से आपको बात करनी है, आपकी बात तुरंत करवा दी जाती है। Internet का, ईथरनेट का मतलब क्या होता है? तो ईथरनेट का साफ साफ शब्दों में अगर मैं बोलूं तो बोला जाता है वायर। ईथरनेट ये शब्द संबंधित है तारों से, ये शब्द संबंधित है वायर से। तो अगर मैं वायर की बात करती हूँ, तारों की बात करती हूँ, तो वहां पे हम ईथरनेट का इस्तेमाल करते हैं। अब एक कंप्यूटर से प्रिंटर को जोड़ना है तो आप किसका इस्तेमाल करोगे? तार का, वो ईथरनेट है। कंप्यूटर से अगर आप एक माउस को जोड़ना चाहते हो, वैसे वायरलेस भी आ चुके हैं, लेकिन फिर भी हम तार से जोड़ते हैं यूएसबी पोर्ट के द्वारा, तो वो भी ईथरनेट है। Internet से आप कीबोर्ड को जोड़, सॉरी कंप्यूटर से आप कीबोर्ड को जोड़ना चाहते हो तो वो भी तार की मदद से जोड़ते हैं, ये भी आपका क्या कहलाता है? ईथरनेट। तो जो भी चीज़ या जो भी कंपोनेंट, जो भी नेटवर्क हम तारों की मदद से बनाते हैं, जो भी नेटवर्क आपका वायर के थ्रू, तारों के थ्रू बनाया जाता है, उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है ईथरनेट। और लोकल एरिया नेटवर्क में ईथरनेट का ही इस्तेमाल किया जाता है। भाई कॉलेज के अंदर मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको, तो बहुत सारे कंप्यूटर बेशक होते हो और सारे कंप्यूटर को एक दूसरे को तारों से ही जोड़ा जाता है। क्यों? क्योंकि लोकल एरिया नेटवर्क बहुत ही ज़्यादा सस्ता, मान लो सस्ता पड़ता है अगर आप उसमें तारों के जरिए जोड़ते हो। आप कहोगे कि मैं वैन में क्यों नहीं जोड़ते? भाई वाइड एरिया नेटवर्क वो Internet है। अगर हम तारों से Internet को जोड़ते ना, मतलब अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का इस्तेमाल ना किया जाता और तारों के सहारे Internet को जोड़ा जाता तो आप घर से बाहर ही नहीं निकल पाते। भाई इतनी रेडिएशन होती है, अगर आप देखो, वो मूवी नहीं आई थी, कौन सी मूवी थी जिसमें वो चिड़िया के बारे में बताया था, मुझे याद नहीं आ रहा नाम उसका, तो उसके अंदर क्या था, रेडिएशन के बारे में बताया था, कितनी ज़्यादा चिड़ियों की डेथ हो रही थी। तो वही चीज़ यहाँ पे अगर तारों के जरिए जोड़ा जाता Internet को तो घर से बाहर निकलते के साथ ही इतने सारे तार इधर उधर लटक रहे होते कि हम लोग कहीं ना कहीं फंस के वहीं पे गिर जाते, है ना। तो इस वजह से जो तारों की मदद ली जाती है, ईथरनेट की मदद ली जाती है, वो लैन के अंदर ही ली जाती है, लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर ही ली जाती है। Internet का मतलब क्या होता है? तो Internet, इंट्रानेट का मतलब होता है ऐसा नेटवर्क, आप लिख सकते हो इंट्रानेट में ऐसा नेटवर्क जो किसी एक कंपनी के अंदर या फिर एक होटल के अंदर या फिर एक रेस्टोरेंट के अंदर किसी भी इंडिविजुअल, किसी भी इंडिविजुअल या किसी भी एकल जगह पर स्थापित किया गया हो, किसी भी एकल जगह पर स्थापित किया गया क्या कहलाता है नेटवर्क, वो कहलाता है आपका इंट्रानेट। आपने देखा होगा कई बार जब आप बाहर घूमने जाते हो, चाहे वैष्णो देवी जाओ चाहे मसूरी जाओ, तो आप लोग क्या करते हो, एक होटल करते हो, मतलब रहने के लिए, रात में रुकने के लिए एक होटल को किया जाता है। तो वहां पे आपने देखा होगा भाई जो उसका वाईफाई है तो वो तो सिर्फ होटल के अंदर ही चलता है, होटल के गेट से थोड़ा सा ही बाहर निकाला पैर, वाईफाई खत्म, बंद हो गया। जैसे ही अंदर आए फिर वाईफाई चल रहा है। तो यहाँ इसका मतलब है कि वहां पे इंट्रानेट का इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, कंपनी होती है, जब तक कंपनी के अंदर हो तब तक Internet चल रहा है, कंपनी के बाहर जाते के साथ ही Internet गुल हो गया। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि यहाँ पे आपका इंट्रानेट इस्तेमाल किया जा रहा है। इंट्रानेट का मतलब घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही आपका Internet बंद हो गया है ना। तो सिर्फ एक कंपनी में या सिर्फ एक होटल में अगर Internet स्थापित है तो वो इंट्रानेट कहलाता है, ठीक है। पर्सनल, आप इसको पर्सनल नेट भी बोल सकते हो, पर्सनल किसी भी एक कंपनी के लिए लगाया गया नेट। एक होता है एक्स्ट्रा नेट। एक्स्ट्रा का मतलब एक्स्ट्रा, कुछ आपको एक्स्ट्रा वैल्यूएशन देता है। ये इस्तेमाल किया जाता है एक पूरे बहुत बड़े कॉलेज कैंपस में, ये इस्तेमाल किया जाता है बहुत बड़े कॉलेज कैंपस में। देखो कैसे इस्तेमाल होता है, तो एक बहुत बड़ा कॉलेज कैंपस होता है। अगर मैं किसी यूनिवर्सिटी की बात करती हूँ तो आप कभी भी यूनिवर्सिटी में गए होगे तो देखा होगा बहुत दूर दूर तक भाई यहाँ पर ये वाला डिपार्टमेंट है, आईटी डिपार्टमेंट है, यहाँ पे बीए का डिपार्टमेंट है, बीसीए का डिपार्टमेंट है, एमसीए का डिपार्टमेंट है, बहुत बड़ी फैली होती है यूनिवर्सिटी। तो वहाँ पर एक्स्ट्रा नेट लगा होता है, आपके यूनिवर्सिटी में भी चल रहा होता है और यूनिवर्सिटी के अगर आप थोड़े से बाहर जाते हो तो 200-300 मीटर तक भी आपका Internet चलेगा। मतलब आपके एक इंडिविजुअल बिल्डिंग में भी चलेगा और बिल्डिंग के 200 या 300 मीटर तक की दूरी के अंदर भी आपका Internet चलता है, तो वो आपका एक्स्ट्रा नेट कहलाता है। क्लियर? तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपकी इंडिविजुअल में तो चलेगा ही, इंडिविजुअल का मतलब हो जाएगा आपका किसी एकल, किसी एकल बिल्डिंग में तो नेट चलेगा ही, साथ ही में 200 से 500 मीटर तक की दूरी में भी नेटवर्क आपका चलता है। जैसे ट्रेन, वो बाद में बताऊंगी, ट्रेन व्रेन वाला जो एग्जाम्पल है उसको उसके साथ ही बता देंगे। तो यहाँ पे याद रखना, जैसे कॉलेज कैंपस हो गया या जैसे आपकी यूनिवर्सिटी हो जाती है, ऐसे कॉलेज भी होते हैं जिन कॉलेज के अंदर ही लाइब्रेरी भी होती है, कैंटीन भी होती है और हॉस्टल भी होता है, तो वहां पे भी आपका एक्स्ट्रा नेट लगा होता है। कॉलेज के अंदर भी चल रहा है, कैंटीन में भी चल रहा है, लाइब्रेरी में भी चल रहा है, लैब में भी चल रहा है और आपके हॉस्टल में भी चलता है। तो इस Internet को एक्स्ट्रा नेट बोला जाता है। उसके बाद आता है यहाँ पर Internet, और ये तो हम सबका ही प्यारा है, इन सब हम सबको पता है। तो यही आपका कहलाता है वैन नेटवर्किंग, जिसको हम बोलते हैं वाइड एरिया नेटवर्क। तो पूरी दुनिया में नेटवर्क स्थापित करने वाला, अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊं तो पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया को आपस में जोड़ने वाला, पूरी दुनिया को आपस में जोड़ने वाला क्या होता है? तो पूरी दुनिया को आपस में जोड़ने वाला क्या कहलाता है? तो वही कहलाता है आपका Internet. Internet जो कि पूरे विश्व को आपस में जोड़ के रखता है। आप कहीं पे भी हो, ठीक है, आप कहीं पे भी हो, अक्षय कुमार वाली, हाँ मूवी का नाम पूछ लो, वो तो तुरंत आप लोगों को पता चल जाता है, मुझे बेशक पता ना हो। अभी मैंने एक मूवी पूछी थी तब भी आपने फटाफट बताया थ्री इडियट्स। हाँ, या तो मैं मूवी कम देखती हूँ या फिर आप ज़्यादा ही मूवी देखते हो। चलो, तो ये चीज़ें समझ में आ गई आपको। ईथरनेट, इंट्रानेट, एक्स्ट्रानेट और Internet, इन तीनों में क्या क्या अंतर है और इन तीनों को अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप आंसर कर सकते हैं। फटाफट से कुछ क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। आगे देखिए, आगे देखिए मैम आप लोगों का किस तरीके का Internet लगा हुआ है। तो हमारा इंट्रानेट है, हमारा इंट्रानेट है, ठीक है। इंट्रानेट जो कि कोचिंग में यहाँ पर कैंपस में लगा है, और वैसे तो ये सब कुछ Internet से जुड़ा होता है, तभी आप यहाँ की वीडियो अपने फ़ोन के अंदर या अपने लैपटॉप के अंदर देख पा रहे हैं। चलो शुरू करें। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पर ये रहा, पढ़ना है और बताना है क्वेश्चन नंबर वन के लिए कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन जूम करूं, दिख रहा होगा? चलो जूम कर देती हूँ, अब दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पर लग चुका है, पढ़िए और बताइए इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, a combination of hardware and software which facilitates of sending and rationing of the information between computer devices. Hardware और सॉफ्टवेयर का एक संयोजन जो कंप्यूटर उपकरण के बीच सूचना भेजने और राशन, अरे भाई राशन कहां से आ गया, सूचना भेजने या फिर लेने, ठीक है, सूचना भेजने या फिर लेने की सुविधा प्रदान करता है। क्या कहलाता है? नेटवर्क, परिधीय, पेरिफेरल, एक्सपेंशन स्लॉट या फिर डिजिटल डिवाइस, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर वन के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बताना है आपको यहाँ पे, और यहाँ पे आंसर भी आना शुरू हो गया है। ट्रेन में कौन सा होता है? तो ट्रेन के अगर आप प्लेटफॉर्म की बात करते हो तो ट्रेन के प्लेटफॉर्म के अंदर, ठीक है, तो ट्रेन के प्लेटफॉर्म के अंदर जो Internet चलता है वो एक्स्ट्रा नेट होता है, पूरे प्लेटफॉर्म पे चलेगा और साथ में थोड़ी सी दूर तक भी, जैसे सीढ़ियां नहीं बनी होती प्लेटफॉर्म की, तो वहां पे भी अगर आप बैठ जाते हो तो भी Internet चलता है, है ना। तो वैसे मैंने बहुत ही कम देखे Internet ऐसे चलते हुए, बट मैं बोलूंगी नहीं भाई, क्या पता कहीं जगह चलता भी हो ट्रेन के पास। चलो यहाँ पे देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नेटवर्क बोला जाता है। अभी हमने पढ़ा सूचना का आदान प्रदान करने वाला क्या कहलाता है, तो नेटवर्क कहलाता है।
इसके बाद आप देखोगे तो पेरिफेरल क्या होता है? पेरिफेरल वो डिवाइस होती हैं जो आपके कंप्यूटर के साथ नहीं आती हैं, लेकिन अलग से आप उसको जोड़ते हो। हमने पढ़ा था जब भी हम कंप्यूटर पढ़ते थे बचपन में तो हमको सिर्फ एक कंप्यूटर, मॉनिटर मतलब, और एक सीपीयू, इसके साथ हमको एक माउस और यहाँ पर कीबोर्ड दिखाई देता था। मतलब ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते थे कंप्यूटर के। अगर इसके अलावा मैं इसमें कोई स्पीकर को जोड़ना चाहती हूँ, अगर मैं किसी माइक को जोड़ना चाहती हूँ, तो ये सारे डिवाइस मेरे पेरिफेरल डिवाइस कहलाएंगे। क्लियर? चलो, डिजिटल डिवाइस क्या होते हैं? तो कोई भी डिजिटल कैमरा हो गया, डिजिटल स्पीकर हो गया, तो ये सब आपके डिजिटल डिवाइस कहलाते हैं। और एक्सपेंशन स्लॉट होती है जिसके अंदर आप यूएसबी केबल को घुसाकर कोई भी डिवाइस काम में ला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट था। नेक्स्ट देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके स्क्रीन पर ये रहा और क्या दिया है, तो a device that connect to a network without the use of cable is said to be. Cable के उपयोग के बिना एक नेटवर्क से जुड़ने वाला उपकरण क्या कहा जाता है? वितरित, वायरलेस, सेंट्रलाइज्ड या फिर केंद्रीकृत, ओपन सोर्स या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेकंड का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? जल्दी से आंसर करके बताना है यहाँ पे आपको। क्वेश्चन नंबर सेकंड के लिए कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा? ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए यहाँ पे भाई, देखते हैं हो पाते हैं नहीं, मुझे लग तो नहीं रहा कि 2000 हो जाएंगे। चलो देखते हैं। चलो तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? जल्दी से आप लोगों को आंसर करके बताना है। सारे ऑप्शन आपके स्क्रीन के सामने हैं, पढ़िए और बताइए कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। तो क्या कहलाता है? वायरलेस। बी आंसर आना स्टार्ट हो गया है जो कि बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन बी वायरलेस करेक्ट हो जाएगा। तो बिना तारों के स्थापित होने वाला नेटवर्क क्या कहलाता है? वायरलेस कहलाता है। जैसे आपका ब्लूटूथ हो गया, ब्लूटूथ में भी क्या होता है, आप बिना तारों के आपस में डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हो, जोड़ सकते हो, तो ये एक वायरलेस है। Internet क्या होता है? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरफ से आप तक पहुंचता है, तो वो भी एक वायरलेस है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके स्क्रीन पर ये रहा, पढ़ना है और बताना है क्वेश्चन नंबर थर्ड का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही, अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड का वायरलेस बिल्कुल सही आंसर था। हाँ बी होगा मैम, बिल्कुल ठीक। अमरीश कुमार जी, देवराज जी, गोवर्धन जी, कौशल जी। अब आगे चलते हैं, तो यहाँ पे हम बात करेंगे अगर क्वेश्चन नंबर थर्ड की, तो पूछा है आपसे computer connected to a LAN local area network can, क्या हो सकता है? तो लोकल एरिया नेटवर्क से, कहाँ गया हमारा क्वेश्चन? लोकल एरिया नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर क्या कर सकते हैं? तेजी से चलते हैं, लाइन पर चलते हैं, साझा जानकारी और या परिधीय उपकरण को साझा करते हैं, ईमेल के लिए इस्तेमाल होते हैं या इनमें से कोई नहीं।
तो run faster, go online, share information and और शेयर पेरिफेरल इक्विपमेंट, ईमेल या नन ऑफ these. तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे बताना है आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? तो यहाँ पे देखो, जब आप लोगों ने, कोई बात नहीं, ठीक है, यहाँ पे देखो अगर आप लोगों ने देखा होगा तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं तो हमने पढ़ा था जो लैन इस्तेमाल होता है वो एक बिल्डिंग में, एक साइट में या फिर किसी भी एक कंपोनेंट के बीच में ही इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम बात करते हैं किसी एक बिल्डिंग में, किसी एक होटल में या रेस्टोरेंट में या फिर किसी एक कॉलेज में, तो हमारा लैन ही इस्तेमाल होता है और इसका काम होता है वायर से कनेक्ट करना। इसका काम होता है तारों के सहारे आपस में कंपोनेंट को जोड़ के रखना, जिसको हम ईथरनेट बोलते हैं। जिसको क्या बोला जाता है? ईथरनेट बोला जाता है। तो पेरिफेरल डिवाइस को जोड़ के रखने का और इंफॉर्मेशन को साझा करने का काम इसी का होता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके स्क्रीन पर ये रहा और क्या दिया है, तो the dash enables, the dash enables your computer to connect to the other computer. तो आपके कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटर से कनेक्ट करने में सक्षम बनाता है। कौन बनाता है सक्षम? Video card, sound card, network interface card, controller card या इनमें से कोई नहीं। और इनमें से तीन कार्ड आपके कंप्यूटर के अंदर जरूर होते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखो अगर आप न्यू स्टूडेंट हो, पहली बार क्लास को ले रहे हो, तो सारी क्लास लेनी है आप लोगों को। और नोटिफिकेशन एक बार मैं दोबारा से आप लोगों को रिमाइंड करवा देती हूँ। तो आप लोगों की करंट अफेयर की क्लास आ रही है आज, मतलब 28 अगस्त रात ठीक 10 बजे। तो खाना वाना खा के बैठ जाना, नहीं तो खाना लेकर बैठ जाना। और रात 10 बजे, ठीक है, ए एम नहीं पी एम कर लो, यहाँ पे रात 10 बजे आप लोगों के लिए आ रही है करंट अफेयर की क्लास, जिसमें जनवरी 2020 के हर एक करंट अफेयर को कवर करवाया जाएगा। विवेक सर इस क्लास को लेंगे एग्जामपुर मेन चैनल पर। उसी के साथ 30 अगस्त को अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे, तो 30 अगस्त को आप लोगों के लिए एक और आ रही है करंट अफेयर की मास्टर क्लास, जिसमें 15 अगस्त से लेकर 30 अगस्त तक के हर एक करंट अफेयर को पोस्टमार्टम की तरह, मतलब एक एक क्वेश्चन को छांट छांट के उसके अंदर से चीज़ों को निकाल निकाल के बताया जाएगा, ठीक सुबह साढ़े छः बजे। तो 30 अगस्त वाली सुबह साढ़े छः बजे होगी और आज की रात को 10 बजे होगी। दोनों क्लास को आपको लेना है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताना है आप लोगों को। और यहाँ पे अगर मैं देखूं तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आना स्टार्ट हो गया है। इंटरफेस कार्ड, इंटरफेस कार्ड बिल्कुल ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर फोर की अगर मैं बात करती हूँ, इसका network interface card option C correct हो जाएगा। इसको एनआईसी भी बोला जाता है। तो याद रखना इसकी फुल फॉर्म होती है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, और इसी कार्ड के जरिए हम लोग Internet से जुड़े हो सकते हैं। अगर मैं ये कार्ड आपके कंप्यूटर के अंदर से निकाल दूँ या फिर इस कार्ड को मैं आपके फ़ोन के अंदर से निकाल दूँ तो आप Internet नहीं चला सकते।
साउंड कार्ड अगर नहीं होगा तो हम कोई भी ध्वनि अपने फ़ोन के अंदर नहीं सुन पाएंगे, कोई भी आवाज़ अपने फ़ोन के अंदर ना तो हम म्यूज़िक चला सकते, ना ही हेलो हेलो किसी से बात कर सकते। उसी के साथ अगर वीडियो कार्ड आपके फ़ोन में नहीं होगा तो आप किसी भी तरीके की वीडियो, मूवी अपने फ़ोन में ना तो देख पाओगे और ना ही कोई वीडियो बना सकते। क्लियर? और ये सारी की सारी चीज़ें आपके मदरबोर्ड पे लगी होती हैं अगर मैं कंप्यूटर की बात करती हूँ। और मदरबोर्ड आपके फ़ोन का भी होता है, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि मदरबोर्ड सिर्फ कंप्यूटर में ही होता है, मदरबोर्ड फ़ोन में भी एक मदरबोर्ड होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपका ये होमवर्क का क्वेश्चन मैं दे दूंगी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपका ये होमवर्क का क्वेश्चन है, क्योंकि नेक्स्ट क्लास भी होनी है तो क्लास को हम यहीं पर अपना खत्म करेंगे। क्या दे रखा है? तो a dash typically connects personal computers within a very limited geographical area, usually within a single building. आमतौर पर पर्सनल कंप्यूटर को एक के भीतरी जोड़ा जाता है या जोड़ता है बहुत सीमित भौगोलिक क्षेत्र, आमतौर पर एक इमारत के भीतर। तो कौन सा नेटवर्क होगा एक इमारत के भीतर? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रखा है लैन, बैन, टैन या नैन। अरे ये तो ऑप्शन ही, ऑप्शन लो सही से। यहाँ पे लिखना आप लोग मैन और यहाँ पे लिखना आप लोग वैन, ठीक है। अब बताना, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लेना और इसका आंसर आपको ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताना है, ठीक है। और साथ में आपको बता दूं, कोई डाउट हो यहाँ पर अगर आपको नेटवर्क से रिलेटेड जितना आज पढ़ाया है पूछ सकते हो। क्लास कैसी लगी तो फीडबैक जरूर देना। देखो भाई आपका एक फीडबैक अच्छा लगता है ना, तो फीडबैक आपको जरूर देना है। क्लास आपको कैसी लगी, क्लास अच्छी लगी हो तो जाते जाते क्लास को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भूलना मत करंट अफेयर की क्लास लेना। तो मिलते हैं कल ठीक अपने ही टाइम पर एक बजे और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट के साथ। तो तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।